Hi friends, Shantanu, welcome to Santanu birds care. Friends, मैंने सोचा क्यों ना एक सीरीज़ बनाया जाए हर बर्ड्स के पीछे, जो बर्ड्स हम लोग घर में पालते हैं ब्रीडिंग पर्पस। मैं शुरुआत तो कर रही हूँ love birds के ऊपर, लेकिन हर बर्ड के ऊपर मैं वीडियो बनाऊँगा। ये हर संडे स्पेशल में एक एक बर्ड करके आएगा, क्योंकि बीच में से ही आ सकता है, लेकिन वो हम सोचेंगे, क्योंकि जो बिगिनर लेवल पे है बहुत सारी दिक्कतें हो रहा है, उसको डेड इन सेल हो रहा है, बर्ड्स एक छोड़ के चले जा रहे हैं, हीट नहीं दे रहे हैं, मतलब हैचिंग नहीं कर रहे हैं, फिर एक रहते रहते ब्रीडिंग मोड पे चले आ रहे हैं। हर चीज़ के ऊपर अगर हम पूरा एक डिस्कस करेंगे, हर स्पीसीज़ के ऊपर बात करेंगे। शुरुआत कर रहे हैं love birds के ऊपर। एक क्लिप देख लीजिए, जो क्लिप हम सिर्फ क्लिप देख लिए, देखते देखते हम बात कर रहे हैं। love birds एक बहुत ही ब्यूटीफुल बर्ड्स है, हम लोग जानते हैं। आज के डेट में ऐसे कोई मतलब शौकीन नहीं है, ऐसे कोई बर्ड्स लवर नहीं है जो love birds को प्यार नहीं करते हैं। अगर कुछ लोगों का फ़ोन पे सवाल था, दादा आपका, आप तो बर्ड्स लवर है, ये हम लोग जानते ही है, लेकिन आपका पैसे पसंदीदा बर्ड्स कौन सा है? देखिए, मेरे कैटेगरी के पसंदीदा बर्ड्स बहुत सारे हैं। मेरे हर, मान लीजिए मेरे कौवा को भी पसंद करता हूँ, क्योंकि एक लवर होने के नाते मैं कभी अलग नहीं किया किसी को। हाँ, कौवा को तो घर में पाल नहीं सकते हैं, लेकिन उसका जो मतलब होना, जिस कारण होना चाहिए कौवा को, वो है इस संसार में, हम लोगों के संसार में। वैसे ही अगर सही से पूछा जाए love birds में बहुत ही मतलब <clears throat> मेरा उसका उठना बैठना, इसलिए देखिए मेरा ज़्यादातर मतलब पिछले पुराने लोग जो है ना, मेरे love birds का ही ज़्यादा हम मतलब देखिएगा मेरे घर में जो है ज़्यादातर love birds पेयर है। love birds मान लीजिए, मतलब ये हम बोल नहीं सकते कि हम किसी को कोई भी बर्ड्स हम ये बोल नहीं सकते हैं जो इसको हम प्यार नहीं करते हैं। उसके हिसाब से मैं एक प्यार मतलब लगाव हो जाता है मेरे हर किसी के बर्ड्स के साथ लगाव है। लेकिन हाँ, बोल सकते हो कनूर और love birds मेरे सबसे पसंदीदा बर्ड्स के भीतर, मतलब सामने अगर पॉइंट के हिसाब से देखो love birds कनूर और जापा। उसके साथ साथ बाकी बर्ड्स भी, भी ऐसे नहीं है जो हर बर्ड्स को मैं रेस्पेक्ट करता हूँ। एक बर्ड्स लवर होने के नाते एक रेस्पेक्ट होना चाहिए, चाहे वो एनिमल हो, इंसान हो या मतलब कोई भी हो, संसार में कुछ भी हो, उस पर हर किसी का एक रेस्पेक्ट होना चाहिए, जो रेस्पेक्ट मैं हम हमेशा देता रहता हूँ। तो देखिए क्लिप तो ख़त्म हो गया, आप लोगों ने जैसे देखा।
कोई भी ब्रीडिंग कराने से पहले, लव बर्ड ब्रीडिंग हम इसलिए बोल रहे हैं, लव बर्ड देखिए लोग क्या सोचते हैं ये मत सोचिए, आप क्या सोचते हो ब्रीडिंग के लिए पर ये सोचो। मेरी बात आई रिपीट, लोग कैसे देख रहे हैं चीज़ों को ऐसे मत देखो, आप कैसे देख रहे हो चीज़ों को वो देखो, वो पॉइंट इम्पोर्टेंट है। क्योंकि मेरे घर में छोटा स्पेस है, ऐसे ऑफ ब्रीडिंग में मैं सभी को छोड़ देता हूँ। बड़ा केज है मेरा इस साइड में, बड़ा केज, अभी वो फोल्डिंग केज है, उठा के रखे है उस स्थान पे थोड़ा सा, मतलब जैसे होता है ना संसार में टेबल चेयर वगैरह वगैरह, वाटर पंपिंग, ये सारी चीज़ है। जब ऑफ सीजन होगा उस सारी चीज़ हटा के मैं उसको ओपन करके उस बर्ड्स को छोड़ देता हूँ हाई फ्लाइंग केज पे। क्योंकि मैं इसको देखिए, हमको मेरा छोटा स्पेस है उसको तो बड़ा नहीं कर सकते हैं। हाँ, जो स्पेस हम करने जा रहे हैं होगा, लेकिन थोड़ा सा लेट होगा, हो जाने से आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करेंगे। लेकिन जब तक हूँ तब तक तो उन लोगों को अच्छा रखना पड़ेगा। लेकिन ब्रीडिंग टाइम पे मेरा ऐसे एक कॉलोनी है जो एक तीन डे तीन दो दो केज में तीन प्यार करके लाभ बर्ड्स, ये प्लानिंग है। मतलब उसको हम छोटे, मेरे घर का जहाँ से मेरा ब्रीडर लोग जो भाई है उसके थे लिया था मेल फीमेल, मैंने उसी टाइम पे मेरा मेल फीमेल चेक करने का प्रोसेस थोड़ा सा अलग है। मैं आज तक विश्वास कीजिए, आज तक कभी डीएनए नहीं करवा हूँ, कभी नहीं, डीएनए के बारे में सोचा ही नहीं है। मेरा जितना नॉलेज है वहाँ तक किया हूँ, आज तक पूरा सीखूँ। हाँ देखिए, मैं भी इंसान हूँ, गलत हो सकता हूँ। एक दादा को मैंने दिया था, लेकिन लड़का सोचा था, लेकिन वो लड़की निकला, तो छो ये हो जाता है कभी-कभी। इसके लिए मैं बोल ही सकता हूँ, क्योंकि हर जो बड़े बड़े ब्रीडर है सभी का प्रॉब्लम होता है लव बर्ड जेंडरिंग करने में, तभी जाके बड़े जो म्यूटेशन है, मेरे घर में भी बड़े म्यूटेशन कभी हम मैंने जेंडरिंग नहीं, सॉरी डीएनए नहीं करवाए। देखा, ऑब्जर्व किया, मेल फीमेल एक किया, आज वो एक ले करके बैठे हैं, मतलब हैचिंग होके बच्चा निकल चुका है, तो मतलब तो कन्फर्म है। तो लड़का लड़का लड़की लड़की तो हो नहीं सकता है। हाँ, एक बात जान लीजिए, जो बिगिनर है, अगर आपके फर्स्ट पॉइंट थोड़ा सा मतलब लेट होगा, लेकिन सुनिएगा ज़रूर, जो लव बर्ड्स ब्रीडिंग कर रहे हो, फीमेल फीमेल अगर मैं प्यार में होगा, जिसको हम लोग हम लोग के भाषा में, इंसान के भाषा में बोला जाता है, आ, क्या बोला जाता है उसको, मतलब एक कोई अलग सेक्स नहीं है, एक ही सेक्स के भीतर प्यार, ये इंसान में भी है, लेकिन हम लोग बात कर रहे हैं जानवर मतलब बर्ड्स के ऊपर। तो ये एग लेइंग होगा, क्योंकि कोई एक फर्टाइल नहीं होगा। जैसे पोल्ट्री में देखा जाता है, एक बात नॉलेज शेयर कर रहा हूँ, मैंने उसके ऊपर भी थोड़े बहुत नॉलेज है, जो एक अंडा खाते हैं ना, वो फीमेल एग से निकलता है, मतलब मेटिंग होके नहीं, मतलब उसको फीमेल फीमेल मतलब ऐसी कुछ करके।
तो ये अलग सा उसका टेस्ट होता है, अलग सा चीज़ें होता है वैसे ही। लेकिन अगर लड़का लड़का बर्ड्स मेट करेंगे, मेट तो होगा लेकिन एग नहीं होगा, क्योंकि नेचर ने फीमेल को, कोई भी फीमेल को मतलब बच्चा को जन्म का क्षमता दिया है, लड़का को नहीं। तो इसीलिए मेल फीमेल होगा तो तभी जाके एक मतलब बच्चा आएगा। शुरुआत में जैसे मैंने एक पॉइंट बोला, लोग क्या सोच रहे हैं चीज़ों के बारे में ये मत सोचिए, आपके घर में आप क्या कर रहे हैं उसके बारे में पॉइंट फोकस कीजिए, तभी जाके आपका सक्सेस सामने आएगा। तो इसीलिए लव बर्ड जो लोग ब्रीड कर रहे हो, बहुत सारे प्रॉब्लम आ रहा है, ये शुरुआत में हमको भी झेलना पड़ा, लेकिन मैंने लोगों की तरफ नहीं देखा, मैंने खुद जो जानते हैं, खुद जो मतलब जब प्रॉब्लम शुरू हुआ, प्रॉब्लम को प्रॉब्लम के हिसाब से नहीं देखा, मैंने देखा मैंने क्या गलती कर रही हूँ, तो जो जो पॉइंट पे गलती था उसको सुधारा, तो आज तक कोई फॉल्स ब्रीडिंग नहीं हुआ। हाँ, ये बोल सकते हो जैसे घर में आके देखिए, झूठ बोल के तो वीडियो बनाने का कोई फ़ायदा नहीं, मैं तो कोई भगवान नहीं हूँ जो हाथ ऐसे घुमाऊंगा और आँख बंद करूँगा सब कुछ हो जाएंगे। मेरे घर में भी डेड इन सेल हो, मतलब बच्चा नहीं निकलते हैं, एक जमता नहीं है। सेकेंड सीजन है, क्योंकि वेदर का इतना बड़ा फ्लैक्चुएशन हुआ अभी 2021-22 में शुरू थे, बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम हुआ वहाँ से मेरा सभी, लेकिन एक दो बच्चा हमको ज़रूर मिला उसी क्लैच से। पाँच एक लिए किया था, किसी ने छः एक लिए किया था, पाँच का फर्टाइल किया, मतलब बच्चा जब बेबी का जन्म हुआ, किसी ने चार एक लिए किया था, तीन को, मतलब एक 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 दो एक दो करके नष्ट हुआ, लेकिन हुआ ज़रूर। क्योंकि मैंने देखिए एक बात, मैंने एक वीडियो तो बोला था, वीडियो में बोला था, जो मैं मेरे खुद को बर्ड्स को जानता हूँ, क्योंकि उसी के हिसाब से मैं उसको तैयार करता हूँ। मैं ब्रीडिंग में टाइम पे मतलब लोग करते हैं ना, अभी मेरा एग्ज़ाम है, हमको तैयार करना पड़ेगा, रात जागना पड़ेगा, इन सारी चीज़ों में कभी मेरे बिलीव नहीं था। पूरा जितना टाइम मिलता है वो एग्ज़ाम से पहले उस टाइम पे मैं खुद को तैयार करता हूँ। वैसे ही ऑफ सीजन में मैंने बर्ड्स को तैयार किया है। <clears throat> इसीलिए ब्रीडिंग के सिर्फ उसको मटकी दे दिया, बॉक्स दे दिया, उसको जो सही से नेस्टिंग करना है वो दे दिया, मेरा नेचुरल जो वी प्लस है उसको दिया सूट के साथ, तभी नहीं पूरा साल ही चलता। जब से वी प्लस आया है वी प्लस में मैं खुद ही यूज़ करता हूँ, तभी जाके तो आप लोगों के सामने लेकर आए। सो बर्ड्स का काम बर्ड्स करके चल चले जाते हैं। लेकिन गलती अभी बोलेंगे दादा हम लोग गलती कहाँ पे कर रहे हैं, गलती ये कर रहे हो ब्रीडिंग के फोकस मत करो, ऑफ ब्रीडिंग पे फोकस करो, मतलब हेल्थ में फोकस करो। देखिए एक चीज़ गौर कीजिए, समझने की कोशिश कीजिए, अगर मान लीजिए इंसान ने भी, इंसान में भी हमारा मान लीजिए जो अंडरवेट बेबी जन्म होता है, तो मतलब क्या है, जो बेबी का जो जितना वेट है या जितना उसका रेप होने जाने के बाद बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन चले आते हैं, वेट कम होता है, ये होता है वो होता है, मतलब न्यूट्रिशन के कमी से ही, क्योंकि माँ बाप से ही तो न्यूट्रिशन न्यूट्रेट होके बेबी का जन्म हो रहा है। जीन या क्रोमोसोम, डीएनए सारे बात छोड़िए, अगर हम सिंपल वे में समझे या समझाने की कोशिश करें, न्यूट्रिशन न्यूट्रिशन के कमी होने से, क्योंकि देखिए हम लोगों का जो माँ बहन जब दीदी जो या वाइफ कोई भी हो, तो डॉक्टर बोलता है अच्छा फ्रूट खाने के लिए, अच्छा चीज़ें खाने के लिए, अच्छा अच्छा चीज़ सोचने के लिए, क्योंकि सोच में भी इफ़ेक्ट आता है। तो इसी इस उस टाइम पे ज़्यादा कुछ मतलब एग्रेसिव यूज एग्रेसिवनेस व वो मतलब वाइल्डनेस या कुछ भी ऐसे कुछ करने के मना करते हैं, क्योंकि हम लोगों का सोच और हम लोगों का फ्रूट्स बहुत इफ़ेक्ट डालते हैं उसी चीज़ के ऊपर। वैसे ही बर्ड्स को सेम, अगर आप ऑफ ब्रीडिंग में सही से न्यूट्रिएंट खाना प्रोवाइड करोगे, सही से उसका केयर करोगे, ब्रीडिंग टाइम पे सिर्फ आपको मटकी लगाना है। विश्वास कीजिए, करके देखिए। मैं हर बात में बोलता हूँ, भरोसा है तभी बोलता हूँ। खुद के बातों के ऊपर जो हम बोल रहे हैं और आने अभी जो बोलेंगे उसके ऊपर भरोसा है, क्योंकि हर चीज़ प्रैक्टिकल करके मैं देखकर ही वीडियो करता हूँ, ऐसे ही हवा के बातें छोड़ नहीं देता हूँ। जो थोड़े बहुत व्यूज़ आ जाए यूट्यूब से मेरा अच्छा खासा मतलब फेम हो जाएगा। मैं विश्वास कीजिए, मैं फेम के लिए नहीं आया हूँ यूट्यूब पे। हाँ, आज के डेट में बहुत लोग हमको जानते हैं, मैं खुद ही नहीं जानता हूँ कितना लोग हमको जानते हैं। ये कैसे जान पाता हूँ, मेरे को फ़ोन कॉल्स आता है। एक दादा नहीं जो आर्मी में है, फोर्स में है, पिछले हफ्ता में हम इसी हफ्ता में फ़ोन किया था, मतलब सैर बोल के बोल रहे, अच्छा लगता है, मतलब खुद को एक अच्छा महसूस होता है। लेकिन मैंने मैंने मना नहीं किया उसको, लेकिन मना ज़रूर करूँगा, उससे मेरे से बहुत ही बड़ा है वो, और हम लोगों का इंडियन फोर्स में है, आर्मी में है, तो जिसको जो रिस्पेक्ट देना चाहिए मैं हमेशा देता हूँ। तो उन्होंने जैसे बोला, दादा आपका वीडियो फॉलो करके इतना अच्छा मिला, आपका फूड भी लूँगा, ये सारी चीज़ बोला। तो ऐसे हम जान पाते हैं, बहुत लोग आज के डेट में हमको फॉलो करते हैं और कैसे भी करके उसको Result अच्छा आ रहा है मेरे बातों को मान के, चाहे वो हेल्थ के लिए हो, ब्रीडिंग के लिए हो, कुछ भी के लिए हो, लेकिन फिर भी ब्रीडिंग में समस्या हो रहा है, प्रॉब्लम्स आ रहा है। सॉफ्ट फूड में ज़्यादा ध्यान दीजिए फ्रेंड्स। सॉफ्ट फूड का एक नियम है, आज हम शेयर कर रहे हैं थोड़े बहुत, बाकी हम किसी को लगेगा सॉफ्ट फूड का और भी जानकारी तो हम पर्सनली व्हाट्सअप कर देंगे, जितना जितना मेरा जानकारी है उसी के हिसाब से। मैंने जो स्टडीज़ में देखा, मैंने जो इतने साल एक्सपीरियंस किया, वही बोल रही हूँ। अगर आपका बर्ड सॉफ्ट फूड कम खाते हैं, जितना उसको उम्र के अनुसार, हेल्थ के अनुसार खाना चाहिए, देखिए, बर्ड्स ड्राई फ्रूट ज़्यादा पसंद करते हैं, मतलब जिसमें पानी ज़्यादा ना हो, तो इसीलिए वेजिटेबल्स हम लोग जब डाल, जिस बर्ड्स का हैबिट है वो सही है। देखिए, मेरे घर में आके हर चीज़ में थोड़ा थोड़ा पानी होता है, लेकिन उन लोगों का हैबिट है वो लोग खा लेते हैं। जो एडल्ट बर्ड है और जो बर्ड बेबी का जन्म हो रहा है सभी को बोल रही हूँ। लेकिन अगर बर्ड्स का नेचर देखें, हम सब बर्ड्स के नहीं, लव बर्ड्स के अभी अभी बात कर रहे हैं, ज़्यादातर पूरा बर्ड्स का ही सिस्टम ये है ड्राई फ्रूट ज़्यादा, इसीलिए सीड्स वो लोग ज़्यादा खाना पसंद करते हैं। लेकिन हालांकि सीड्स में प्रोटीन फैट तो मतलब थोड़े बहुत न्यूट्रिशन है, लेकिन जो न्यूट्रिशन सॉफ्ट फूड में है, सोक फूड सॉफ्ट फूड में है, सोक फूड सॉफ्ट फूड का एक पार्ट है। लो एक बात मान ली जान लीजिए, बहुत लोगों का ये धारणा है तुलसी पाता एक सॉफ्ट फूड नहीं है, तुलसी पाता सॉफ्ट फूड का एक पार्ट है, नीम पाता सॉफ्ट फूड का एक पार्ट है। जो कि कोई भी पत्ता है या वेजिटेबल से पार्ट ऑफ सॉफ्ट फूड है। वैसे ही सोक फूड, सोक फूड मतलब मान लीजिए दाल मिक्स आप दे रहे हो, मतलब दाल ऊपर से सख्त दिखा रहे हैं, भीतर से नरम, मतलब पानी सोक कर लिया, इसीलिए उसको soak food, not soft food, वो सॉफ्ट फूड का एक पार्ट है, हिस्सा है। तो इसीलिए ये सारे चीज़ का भी नॉलेज होना चाहिए, जो क्या हम प्रोवाइड कर रहे हैं उसके ऊपर तो धारणा होना चाहिए ना, जो हम ये चीज़ प्रोवाइड कर रहे हैं। वेजिटेबल्स, फ्रूट, हर चीज़, लेकिन एक फूड भी सॉफ्ट फूड का एक पार्ट है, लेकिन हम लोगों ने एक नाम दिया एक फूड, चिकन फूड, अलग अलग फूड का। तो सॉफ्ट फूड में ज़्यादा ध्यान दीजिए, जिस बर्ड्स का सॉफ्ट फूड ज़्यादा नहीं पी रहे, खा रहे हैं सॉरी, तो उसको खाने का तरीका ये है, ऊपर से थोड़ा सा कागनी दाना या कोई भी कैनरी जो आपका सीड्स जो सीड ज़्यादा पसंद करते हैं, ऊपर से सॉफ्ट फूड को ऊपर छिड़क दीजिए। ये एक हैबिट है। जब आप खाना खिलाने जा रहे हो, नहीं खा रहे हैं, जो चीज़ ज़्यादा खा मतलब खा ले रहे हैं, बाकी चीज़ पड़े रहते हैं, उन चीज़ों का कमती करके एक बैलेंस डाइट बना के आप प्रोवाइड कीजिए। शुरुआत में नहीं खाएंगे, लेकिन ये श्योर है उसका भूख लगने से वो ज़रूर खाएंगे। रात में दाना पानी ज़रूर निकल लीजिए, जो उसका ऐड मतलब जो सिंगल पेयर है, मतलब जिसका कोई बेबी नहीं है, बेबी अवस्था में पानी को मत निकालिए, ये एक गलती है बहुत बड़ा। क्योंकि बाढ़ जब भी देखिएगा, अगर ऑब्जर्व करोगे तो सही से बहुत कुछ जान पाओगे। ये सिर्फ मेरा कोई खुद का मतलब जागीर नहीं, मतलब खुद का प्रॉपर्टी नहीं है जो हम ही सिर्फ जान सकते, सभी जने जान सकते। अगर कोशिश करेंगे तो उस उसको हम लोग पा सकते हैं। तो कोशिश करेंगे कि बर्ड्स का मूवमेंट नहीं पसंद, ये हो, हो नहीं सकता है। तो मैंने कैसे सीखा, ऑब्जर्व करके ही तो देखा, लेकिन हाँ मैंने पॉइंट टू पॉइंट देखा, पॉइंट टू पॉइंट उसको टाइम दिया, हर काम को छोड़ के उसको टाइम दिया, क्योंकि ये हमको एक नशा जैसे है जानना। जब तक जिंदा हूँ तब तक जानूंगा, तब तक जब तक ये चैनल है मैं ज़रूर शेयर करूँगा। सो रात में अगर बेबी है आपके घर में, कोई भी बर्ड्स ले लीजिए, पानी ज़रूर रखिए, क्योंकि पानी के अभाव से बर्ड्स का कॉफ इन्फेक्शन होकर मर सकती है या डाइजेस्ट सही से नहीं होगा। <laughs> क्योंकि बर्ड्स जब भी सीड्स खाते हैं थोड़े बहुत उस टाइम पे, थोड़े बहुत नहीं पूरा टाइम पे हो या ज़्यादातर अगर हम फोकस करें, बेबी जब है, एक बेबी रहे या पांच बेबी रहे, फ़र्क नहीं पड़ेगा। सीड्स खाएंगे देखिएगा पानी पिएगा, तभी जाके दोनों मिल के एक डाइजेशन होगा, मतलब वो चीज़ डाइल्यूट कर पाएंगे और वही चीज़ अपने बेबी को ऐसे खिलाता है। सिर्फ सीड्स खिलाने से उसका भीतर जो फ्लूइड होता है विदाउट पानी, वो सही से डाइजेस्ट नहीं कर पाते, इसी भी कारण बर्ड्स एक्सपायर हो जाता है। ताई विंटर हो, कितना भी ठंडी पड़े, जो कोई भी हो, जो कोई भी सीजन में घर में बेबी है, अपने सेटअप पे पानी मत निकालिए, भरोसा कीजिए, झूठ नहीं बोल रही हूँ, नहीं तो बच्चा मर एक्सपायर हो सकता है। लेकिन ऑफ टाइम पे दाना पानी पूरा निकलने दीजिए, भूखा प्यासा रहने दीजिए। सुबह में प्रोवाइड कीजिए, एक दिन जाएगा, दो दिन जाएगा, जैसे हम लोगों का भी होता है। लेकिन भूख लगने से हम लोग कुछ भी खा सकते हैं। अगर मान लीजिए हम लोगों को इंसान का क्षमता ज़्यादा है, एक सप्ताह से कुछ खाना नहीं देते हैं, तो भूख लगने से मैं टेबल भी खा सकता हूँ। भूख ऐसे चीज़ है, वैसे स्थिति में आना नहीं पड़ेगा। फिर हम बोल रहे हैं देखिएगा दो दिन तीन दिन के बाद आप जो खाना नहीं, क्योंकि ये होता है कभी-कभी क्या होता है, देखिए जो चीज़ आप प्रोवाइड कर, मान लीजिए इस घर में जो कुछ भी चीज़ है मेरे दिमाग में है, इस चीज़ को ये बोला जाता है। मैंने मान लीजिए क्या, मान लीजिए माइक, इसको हम महसूस आंख बंद करके बोल सकते हैं ये क्या है, एक मैप मतलब माइक है जो हम वॉइस को रिकॉर्ड कर रहे हैं, मतलब मेरे ब्रेन में इंफॉर्मेशन है। ये एक क्या चीज़ है, इसी से इसको फ़ोन, स्मार्टफोन में कैमरा है, उसी के हिसाब से हम शूट कर रहे हैं। मतलब जानकारी पहले से होना चाहिए, तभी जाकर हम चीज़ों को पहचान सकते हैं। वैसे ही बर्ड्स के भीतर कुछ जानकारी कम होने से छोटे अवस्था में अगर उसको सही से ना देखा जाए, लेकिन विश्वास कीजिए मेरे घर में आके कभी भी कुछ भी टाइम देख लीजिए, प्रमाण देने के लिए बोल रही हूँ, मेरे बर्ड्स पहले सॉफ्ट फूड खाना सीखते हैं, लेकिन एक दादा के साथ क्यों हुआ मैं खुद नहीं जानता हूँ। फिर भी हम कोशिश करेंगे दादा जो आपका बर्ड्स पूरा सॉफ्ट फूड में चले आए। मैं जितना मेरे जानकारी है उसी के हिसाब से मैं ज़रूर कोशिश करूँगा। फिर भी ये होता है, लेकिन क्या होता है छोटे अवस्था में अगर आपका बर्ड सही से चीज़ों को नहीं पहचानेंगे, बड़े अवस्था जितना वो बड़ा होते जाएंगे वही चीज़ों से डरने लगेंगे। मतलब वो तो खाने का चीज़ है या खेलने का चीज़ है वो पता नहीं लगता है। इसीलिए ये भी एक कारण होता है बर्ड ज़्यादा सॉफ्ट फूड नहीं, सिर्फ वो थोड़ा सा चना खाता है, थोड़ा सा भुट्टा खाता है, इससे नहीं होगा। एक डिफरेंट काइंड्स ऑफ फूड आपको प्रोवाइड करना पड़ेगा जिसमें एक नेचुरल न्यूट्रिशन है, जिसमें मिनरल्स है, कार्बोहाइड्रेट है, पोटेशियम है, सोडियम, मैग्नीशियम, जो कुछ भी होना चाहिए उसके मात्रा में उसको दीजिए। ऑफ ब्रीडिंग में रेडी कीजिए, देखिएगा क्लैच आपका ज़्यादा नष्ट नहीं होगा। ज़्यादा विश्वास कीजिए, मैं मतलब मेडिसिन जो आप लोगों को दिखाते हैं वो सपोर्टिंग के लिए रखा रहता है मेरे सेटअप पे, मतलब मेरे घर पे। कुछ ज़रूरत पड़े मैं महसूस करूँ बर्ड्स को मूवमेंट देके तभी हम देते हैं, नहीं तो मेडिसिन मेरे हर बर्ड्स विदाउट मेडिसिन ब्रीड करते हैं ना विटामिन। हाँ, जब एग लेइंग होता है, हाँ मेरा तो खुद का बनाया हुआ जो सीसीबी है, मतलब कैल केयर बर्ड, उसका छोटा फॉर्म है सीसीबी एडवांस, अभी प्लस हो गया, वो ज़रूर प्रोवाइड करता हूँ पूरा साल हिसाब से। कनूर को एक ऐसे मतलब उसका क्वांटिटी होना चाहिए देने का, love birds को अलग, फिंच को अलग। और जब फीमेल एग लेइंग कर रहे हो उसी के टाइम पे मैं ज़रूर प्रोवाइड करता हूँ मेडिटेटेड मेडिकेटेड कैल्शियम, क्योंकि बर्ड्स के शरीर में कैल्शियम कार्बोनेट, कैल्शियम क्लोराइड, ये सारी चीज़ की ज़रूरत है। क्योंकि कैल्शियम भी सिर्फ एक नहीं, मैं दो, मैं कभी अगर मेडिसिन के ऊपर शो करूँ कुछ, मैं जब कैल्शियम देता हूँ, एक वेटनरी एक ह्यूमन दोनों मिला के देता हूँ, क्योंकि कैल्शियम का जो नमक है ना, वो बर्ड्स के शरीर में कैल्शियम क्लोराइड एक फॉर्मेशन के लिए काम करते हैं, ठीक है। बाकी जो सिस्टम कैल्शियम है वो भी देना चाहिए, तभी बर्ड्स आपका कैल्स-, कैल्शियम का हाइपो, सॉरी, हाई, हाइपो कैल्शियम नहीं होगा। हाइपो का मतलब कैल्शियम का घाटती नहीं होगा, या हाइपर, कोई भी चीज़ विश्वास कीजिए, जो बोल रही हूँ मान के देखिए, मानना ना मानना आप लोगों के ऊपर है, लेकिन जो लोग आज तक मान कर आ रहे हो मेरे बातें, आप लोगों को तो गलत कुछ नहीं हुआ, उल्टा फ़ायदा हुआ। हर चीज़ का एक बैलेंस बनाइए, खाने का एक बैलेंस बनाइए, उस बैलेंस को आप प्रोवाइड कीजिए। आपका बर्ड्स लिख कर रखिए मेरे बात, ये वीडियो तो मैं तो बोल के चला जाऊंगा, लेकिन ये वीडियो तो प्रमाण रहेगा। आपका बर्ड कभी अनहेल्दी नहीं होगा, कभी उसका बीमार ज़्यादा नहीं होगा। और ब्रीड का Result, ये जो अनफर्टिलिटी, सॉरी अन नहीं, इनफर्टिलिटी, अनफर्टिलिटी रॉन्ग वर्ड है, हम लोग बोलते हैं, लेकिन इनफर्टिलिटी सही वर्ड है। इनफर्टिलिटी, डेड इन सेल, आपका से बच्चा को सही से फीड नहीं करवा रहे हैं, वेदर कारण से मूड बदल जा रहे हैं, हर चीज़ को हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं सही से अगर देखें तो। उसके लिए ऑफ ब्रीडिंग में आपको सही से चलना पड़ेगा। तो लव बर्ड अगर ब्रीड करना चाहते हो, कुछ चीज़ पॉइंट में थोड़ा सा ध्यान दीजिए, बोल रही हूँ। केज को ज़्यादा अपरिष्कार मत रखो, एनिमल प्रोटीन भी उसको ज़रूरत है, एक फूड ज़रूर प्रोवाइड कीजिए। कैसे क्या, अगर आप लोगों का रिक्वायरमेंट्स है तो मैं ज़रूर एक फुट के ऊपर, सिर्फ एक फुट के ऊपर एक वीडियो ज़रूर दिखाऊंगा, जो मैंने क्या समझा एक फुट के बारे में। देखिए चैनल पे बहुत लोगों का चैनल पे बहुत लोग एक फुट बनाते हैं, वैरायटीज़ ऑफ एक फुट है, लेकिन क्या है वो लोग क्या समझते हैं एक फुट को, उसी को दिखाते हैं। लेकिन मैंने कुछ एक्सपेरिमेंट करके कुछ और समझा, जो एक फुट क्यों दे, दे रही हूँ मैं। मान लीजिए मेरे घर में आज आज संडे मान लीजिए चिकन हुआ है, तो चिकन में क्या है जो मेरे के खाने से के बाद मेरे को क्या उपकार होगा। ऐसे ही खुशी के लिए खा रहे हैं, ऐसे ही टेस्ट के लिए खा रहे हैं, या कुछ में भी कुछ न्यूट्रिशन है। वैसे एक फूड जो कुछ भी फ्रूट हम देते हैं पहले उसके ऊपर स्टडीज़ करते हैं, सॉरी स्टडी करते हैं, फिर उसको जानते हैं उसमें न्यूट्रिशन क्या है, फिर उसको बैलेंस बना के हम प्रोवाइड करते हैं, ना कि एक मतलब ऐसे मतलब ऐसे जाना दे दी। हाँ क्या होता है देखिए, आप जब कुछ प्रैक्टिकल करते हो ना, इस पूरा डिपार्टमेंट मेरे वाइफ देखते हैं, सीखा मेरे से ही है, लेकिन आज वो एक्सपर्ट है, इसीलिए एक्सपर्ट है। मैं इसको बड़ा नहीं दे रही हूँ, बढ़ावा नहीं दे रही हूँ, लेकिन मैंने खुद देखा जो बच्चा हुआ है उसको कितना बच्चा हुआ है, घर में बेबी है लव बर्ड्स का या कोई भी प्यार का, उसको कितना क्वांटिटी देना है, कितना मात्रा में क्या चीज़ देना है, मतलब आज उसका सामने खेल हो गया। प्रैक्टिकल करने से नॉलेज बढ़ता है। मतलब उसको चार मतलब चार ठो चने का दाना दूंगा या आठ ठो दूंगा, उसको भुट्टा का दाना कितना दूंगा, गेहूं कितना परिमाण दूंगा, गेहूं कैसे होना चाहिए, ये सारे चीज़ पे जानकारी होना चाहिए। तो इसीलिए सॉफ्ट फूड टोटल डिपार्टमेंट वो हमको हेल्प करते हैं। जो हमने देखा है जब जब भी सॉफ्ट फूड के बारे में दिखाया, देखिएगा उसका मतलब हाथ दिखा जा रहा है, क्योंकि वो सुबह चार बजे से मतलब ये फूड्स को रेडी करते हैं, चार साढ़े चार बजे उठते हैं, खुद के हाथों में वेजिटेबल्स को कटिंग करते हैं, फिंच के लिए सॉरी जावा के लिए अलग, बजीज के लिए अलग, लव बर्ड्स के लिए अलग, कनूर के लिए अलग, उसका साइज़ तो अलग अलग हुआ उसके ऊपर। मतलब ये मेरे खुशी की बात है, ऐसे मैंने हमको मेरे सपोर्टर मिला, जो अगर उस वो भी हमको करना पड़े तो हम इतना कुछ नहीं कर पाते। तो इसीलिए सॉफ्टवेयर के ऊपर ज़्यादा फोकस कीजिए। एक चीज़ दिमाग में घुसा लीजिए, आपका बर्ड्स का या एक देखिए घुसे जोर ज़बरदस्ती मत घुसाइए, एक चीज़ को फील कीजिए हम लोग कैसे चलते हैं जीवन में, खाना खा के ही तो चलते ही, या ज़्यादा वो रोग के बारे में नहीं बोल रहे जो मेरा शुगर है, मेरा डायबिटिक है, मेरा ये है, मेरा हार्ट का प्रॉब्लम, वो अलग हो तो, तो मेडिसिन लेना ही पड़ेगा। हम ये बोल रहे हैं एक सिंपल और सुस्त इंसान, मतलब अच्छा इंसान, उसका बॉडी कैसे वर्क करते हैं, जो खाना खाते हैं उसी के हिसाब से, सिंपल। वो क्या मतलब जब ये हम बोलना ही नहीं चाहते, चलो ये बात हम दूसरे वे से समझाने की कोशिश कर रहे हैं। उसका बॉडी पूरा वर्क, पूरा हार्मोन्स बोलिए, पूरा सब कुछ बोलिए, हम लोग जो रोटी खाते हैं, चावल खाते हैं, सब्जी खाते हैं, सारे चीज़ के ऊपर तो डिपेंड है। वैसे ही आपका बर्ड्स का मेडिसिन के ऊपर डिपेंड मत बनाइए फ्रेंड्स, चाहे वो होम्योपैथी हो एलोपैथी हो, मेडिसिन ज़रूरत से यूज़ कीजिए। नेचुरली आप कुछ सोचिए। कुछ लोग क्या करते हैं, ज़्यादा कुछ ओवर कर देते हैं, ऐसे मत कीजिए। एक चीज़ मानिए, हम चिकन के भी सख्त ज़रूरत है जावा को, लेकिन उसका एक बैलेंस होना चाहिए। अब इतना चिकन मत डाल दीजिए उसका पेट खराब हो जाए। वैसे ही मेडि हर चीज़ का नेचुरल का भी एक मात्रा होना चाहिए, विटामिन्स का भी, मैं होम्योपैथिक एलोपैथिक मतलब मेडिसिन डिपार्टमेंट का भी एक मात्रा होना चाहिए, तभी जाके बर्ड्स का हेल्थ इशू नहीं आएगा। और डाइजेशन हमेशा केयर कीजिए, आपका बर्ड्स ब्रीडिंग अच्छा कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो, उसके पीछे उसका डाइजेशन, डाइजेशन सही है, इम्यूनिटी सही है, इम्यूनिटी सही है तो ताकत है, ताकत से सब कुछ होता है। हेल्थ मतलब मन से और तन का ताकत से बहुत बहुत कुछ करते हैं। ये मैंने देखा, महसूस किया, सीखा। तो इसीलिए न्यूट्रिशन में ध्यान दीजिए, बर्ड्स का लीवर में ध्यान दीजिए। लीवर हमेशा सही और तंदुरुस्त होना चाहिए। लीवर सही है तो एंजाइम्स या एसिड मतलब शरीर का जो और अदर्स ऑर्गन है वो सही से काम कर पाएंगे। क्यों सही से कर पाएंगे? क्योंकि जो न्यूट्रिशन शरीर में जा रहे हैं वो तभी लीवर सही होने के कारण ही वो शेयर हो पाएंगे बॉडी में, चाहे वो विटामिन हो, फैट हो, कार्बोहाइड्रेट हो, प्रोटीन हो। लीवर आपका बर्ड्स का वीक है तो कोई भी सीज़न में वो असुस्थ हो जाएंगे, कोई भी सीज़न में वो बीमार पड़ जाएंगे, डायरिया लेवल या कुछ भी इनडाइजेशन का प्रॉब्लम। तो हमेशा लीवर में फोकस कीजिए। नेचुरली अगर आप लोग चाहते हो जानना कैसे लीवर को फोकस करें तो कमेंट्स में बोलिए, कमेंट्स ज़्यादा आएगा तो मैं ज़रूर वीडियो बनाऊंगा। ये ज़रूरी है क्योंकि हर चीज़ जान के कीजिए, सुनकर बहुत गलती करते हो फ्रेंड्स। और ये गल भुगत, इसको भुगतान आपको नहीं देना पड़ेगा, एक प्राण को देना पड़ेगा जो कुछ नहीं बोल पाते हैं, सिर्फ छोड़िए आप, मतलब हम समझा नहीं सकते हैं, ये मेरा खुद का एक फीलिंग्स है, समझा नहीं सकते हैं। तो छोड़िए, जो जानकर सब कुछ कीजिए। तो लव बर्ड ब्रीडिंग करवाने के लिए जो जो चीज़ों का ध्यान रखने के लिए बोल रही है, ध्यान रखिए, केज परिष्कार रखिए, बर्ड्स को हेल्दी रखिए, ब्रीड ऐसे ही होगा। तो आज इतना ही। आने वाले वीक में मतलब संडे में मैं और कोई बर्ड्स के ऊपर, ब्रीडिंग के ऊपर, जो उस बर्ड्स का क्या, और एक बात, लव बर्ड्स में प्रोटीन का भी ज़रूरत है। और कोई भी बेबी का जन्म होता है, मैं लव बर्ड्स के ऊपर ही बोल रही हूँ, बाकी बर्ड्स में भी सेम कुछ पॉइंट सेम होता है हर बर्ड में। प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट खाने की सख्त ज़रूरत है, उसमें कभी कॉम्प्रोमाइज़ व इग्नोर मत कीजिए। तो आज इतना ही। चलिए, कुछ भी इसके ऊपर और भी कुछ जानना है तो नीचे कमेंट्स कीजिए, वीडियो के नीचे वो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं उसके ऊपर ज़रूर एक वीडियो बनाऊंगा।